पढ़ रहे थे class 7th science का नया लेसन जो था जीवों में श्वसन। तो ये हमने शुरू करा था, जीवों में श्वसन हम पढ़ रहे थे कि हम श्वसन क्यों करते हैं, पहले हमने ये पढ़ा और श्वसन के बाद हमारे साथ क्या होता है, क्या क्रिया हम करते हैं, ऑक्सीजन को लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं, ये सब हमने पढ़ा था। तो कैसे श्वसन होता है, ठीक है, ये हमने महसूस करा था, इसके क्रियाकलाप पढ़े थे। इसके बाद हम 6.2 पढ़ चुके थे और इसके बाद हम पढ़ रहे थे कैसे हम श्वसन करते हैं, दौड़ते समय कैसे करते हैं, ये सब हमने पढ़ा था, ठीक है। तो अब हम ये जानना चाहते हैं कि हम श्वास कैसे लेते हैं, ये भी हमने शायद पढ़ लिया था डियर स्टूडेंट। तो अब हम पहुँचे थे यहाँ तक, ये सब हमने पढ़ लिया था। डायाफ्राम नीचे की ओर गति करता है और इसमें फिर ऊपर आ जाता है। अब हम पढ़ेंगे अगला 6.4। तो अब हम इसे शुरू करते हैं। जिसने भी हमारा पहला पार्ट इसका न देखा हो वो हमारे पुराने वीडियो में प्लेलिस्ट में जाकर पढ़ सकता है। आज हम इसका सेकंड पार्ट पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। तो हम शुरू करते हैं आज का नया लेसन जीवों में श्वसन का आगे का सेकंड पार्ट, ठीक है। तो चलिए आप सब मेरे साथ पढ़िए। एक गहरी सांस लीजिए। सबसे पहले 6.4 हम जो है पढ़ेंगे। किसी मापन फीते से वक्ष का माप लीजिए। सबसे पहले आपको एक गहरी सांस लेनी है और अपने वक्ष का माप लेना है, ठीक है। इस माप को सारणी 6.2 में नोट करना है। पुनः विस्तारित होने पर आप फिर वक्ष का माप लीजिए, फिर सांस अब जब छोड़ते हैं तो फिर से आप लीजिए और किस सहपाठी से अधिकतम विस्तार दिखाया, ये सब आप लोग फ्रेंड्स कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें भर सकते हैं, ये आपका एक तरह से गेम हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपके क्या करना है, इसको आप एक सरल रूप में समझ सकते हैं। कैसे समझ सकते हैं? प्लास्टिक की चौड़े मुंह वाली एक बोतल लेनी है। अब आपको क्या करना है, एक चौड़े मुंह की बोतल लीजिए, इसके पेंदे को काट कर अलग कर दीजिए। वाई के आकार की कांच या प्लास्टिक की एक नली लीजिए। बोतल के ढक्कन में एक ऐसा छिद्र कीजिए जिससे यह नली आसानी से निकल जाए। नली के सिर पर दो गुब्बारे लगा दीजिए, ठीक है। अनुसार बोतल में लगा दीजिए। बोतल का ढक्कन लगा दीजिए तथा उसे इस प्रकार सील कर दीजिए कि वह वायुरोध हो जाए। बोतल के खुले पैंदे पर रबड़ अथवा प्लास्टिक की एक पतली सीट लगाकर किसी रबर बैंड की सहायता से बांध दीजिए। फेफड़ों में होने वाले प्रसार को समझने के लिए रबड़ की परत को पकड़कर आधार से नीचे की ओर खींचिए और गुब्बारों को देखिए। इसके बाद रबड़ की परत को ऊपर की ओर धकेलिए और गुब्बारों को देखिए। क्या आपके गुब्बारों में कोई परिवर्तन दिखाई दे रहा है आपको? अब आपको इस तरह की क्रिया करनी है। ये देखिए, जैसे इसमें दिखा रखा है आपको, बोतल है, दो बोतल ले रखी हैं, ये प्लास्टिक की बोतल है और ये गुब्बारे इसके अंदर बांधे गए हैं, ठीक है। यहाँ गुब्बारे आपको पिचके दिख रहे हैं, यहाँ फूले हुए दिख रहे हैं, ठीक है। और ये रबड़ सीट है, ये रबड़ सीट बांधी गई है नीचे से, ये खुला है।
श्वसन की क्रियाविधि को दिखाने के लिए ये दिखाया गया है। इस मॉडल में गुब्बारा किस अंग को प्रदर्शित करते हैं, रबड़ की परत किसे प्रदर्शित करती है, ये भी आपको समझना होगा, ठीक है। हम उच्च श्वसन में बाहर क्या निकालते हैं? अब हम उच्च श्वसन जब लेते हैं तो उसमें बाहर क्या निकालते हैं, तो इसके लिए क्या क्रियाकलाप दिया गया है। कोई एक पतली परख नली लेनी है, पतली सी एक लंबी सी इस टाइप सी एक परख नली होती है जिसमें कॉर्क लगाओ। यदि परख नली उपलब्ध न हो तो कांच कांच या प्लास्टिक की एक बोतल आप ले सकते हैं छोटी सी। परख नली में थोड़ा सा ताज़ा बना चूने का पानी डालना है। प्लास्टिक की एक नली को परख नली में इस प्रकार रखिए कि वह चूने के पानी में डूब जाए। अब स्ट्रॉ के द्वारा धीरे धीरे चूने के पानी में फूंक मारिए। क्या चूने के पानी में कोई परिवर्तन आपको दिखाई देता है? है मैं कहे गए अध्याय के आधार पर आप समझा सकते हैं। जिस वायु का अंतर श्वसन अथवा उच्च श्वसन करते हैं वह गैसों का ही मिश्रण होती है। उच्च अंतःश्वसित में अंतःश्वसित और उच्च श्वसित वायु में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का प्रतिशत क्या होता है? देखो, अंतःश्वसित वायु में होती है इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन और उच्च श्वसित वायु में एक चौदह sixteen point four percent oxygen होती है, ठीक है। और इसमें जो है four point four percent carbon dioxide होती है और इसमें zero point four percent carbon dioxide होती है। हम क्या उच्च श्वसित करते हैं? हम केवल कार्बन डाइऑक्साइड का उच्च श्वसित करते हैं अथवा अन्य गैसों के मिश्रण को उच्च श्वसित करते हैं? क्या आपने यह भी देखा होगा, अगर आप दर्पण के सामने उच्च श्वास छोड़ते हैं तो उसकी सतह पर एक धुंधली सी परत होती है। जब आप शीशे के सामने कोई श्वास छोड़ते हैं उसमें एक आपको धुंधली सी परत दिखाई देती है। यह नमी के कारण है। जल के बिंदुकण कहाँ से आते हैं? आखिर जल के बिंदुकण कहाँ से आते हैं? ठीक है, तो डियर स्टूडेंट, अब आप समझ गए होंगे कि हम श्वास कैसे लेते हैं, कैसे हम श्वसन करते हैं। तो अब हम चलते हैं अन्य जंतुओं में श्वसन। अब हम देखेंगे जैसे कि हम लोग श्वसन करते हैं, इसी प्रकार अन्य जंतु लोग भी श्वसन करते हैं, ठीक है। जंतुओं में भी श्वसन इसी प्रकार होता है। तो डियर स्टूडेंट, हम क्या पढ़ रहे थे कि जंतुओं में श्वसन कैसे करते हैं। हाथी, शेर, गाय, बकरी और मेढक, छिपकली सभी जंतु जो है श्वसन की क्रिया करते हैं। जंतुओं और पक्षियों में भी जंतुओं की वक्ष गुहाओं में मनुष्यों की भांति ही फेफड़े भी होते हैं। जीव श्वसन कैसे करते हैं? क्या इनमें भी मनुष्यों की फेफड़ों जैसे अंग होते हैं? अब हमने इसका पता लगाना है कि हम कैसे, बूझो जानना चाहता है कि क्या कॉकरोच, तिलजट्टा, घोंघे, मछली, केंचुए, चींटी आदि मच्छर भी फेफड़े, मच्छरों में भी फेफड़े होते हैं। तो ये बूझो जो है जानना चाह रहा है कि क्या इनमें भी मनुष्यों की तरह होते हैं फेफड़े। अब कॉकरोच को देखते हैं। कॉकरोच के शरीर के पार्श्व भाग में छोटे छोटे छिद्र होते हैं। अन्य कीटों के शरीर में भी इस प्रकार के छिद्र होते हैं। ये छिद्र श्वास रंध्र कहलाते हैं। तो इन्हें क्या कहा जाता है? श्वास रंध्र कहा जाता है। कीटों में गैस के विनिमय के लिए वायु नलियों का जाल बिछा होता है, जो कि श्वास प्रणाली या वातक कहते हैं। ऑक्सीजन समृद्ध वायु श्वास रंध्रों से श्वास नालों में जाकर शरीर के ऊतकों से विकसित होती है और शरीर के प्रत्येक कोशिका में पहुँचती है। इसी प्रकार कोशिकाओं के कार्बन डाइऑक्साइड श्वास नालों में पहुँचती है और श्वास रंध्रों से बाहर निकल जाती है। ठीक है, श्वास नाल और श्वास प्रणाल केवल कीटों में ही पाए जाते हैं। जंतुओं के अन्य समूहों में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं होती है। ठीक है, और देखिए केंचुए का क्या है। अब देखिए केंचुए में किस तरह से होता है। कक्षा छः के अध्याय में आपने पढ़ा था कि केंचुए अपनी त्वचा से श्वसन करते हैं। तो केंचुओं का त्वचा स्पर्श करने पर आंध्र और श्लेष्मी प्रतीक होती है। इसमें से गैसों का आवागमन जो है आसानी से हो जाता है। यदि मेढक में मनुष्य की भांति फेफड़े होते हैं, मेढक में जो है मनुष्य की भांति ही फेफड़े पाए जाते हैं, तथापि वे अपनी त्वचा से भी श्वसन करते हैं, लेकिन वो अपनी त्वचा से भी श्वसन कर सकते हैं, जो कि आर्द्र और श्लेष्मी होती है। ठीक है, तो डियर स्टूडेंट देखिए केंचुओं की जो है त्वचा बहुत ज़्यादा वो होती है, स्पर्श करने पर श्लेष्मी प्रतीत होती है, तो उसमें गैसों का आवागमन जो है आसानी से हो जाता है, इसलिए वो उससे भी श्वसन कर लेते हैं। और क्या जो मेढक में जो है मनुष्य की भांति ही फेफड़े पाए जाते हैं। ठीक है, अब देखिए जल में श्वसन, जल में श्वसन कैसे होता है। कुछ जंतु जल में भी रहते हैं। क्या हम जल में श्वसन कर सकते हैं तथा जीवित रह सकते हैं? ऐसे ही अनेक जीव हैं जो जल में रहते हैं। कुछ ऐसे जीव हैं जो कि केवल जल में ही रहते हैं और जल में ही श्वसन करते हैं। कक्षा छः में भी आपने पढ़ा होगा कि मछलियों में क्लोम या गिल पाए जाते हैं। ये तो सभी बच्चे जानते हैं कि मछलियों में गिल पाए जाते हैं। जल में घुली ऑक्सीजन का उपयोग करने में उनकी सहायता करते हैं, जो कि उन्हें ऑक्सीजन का उपयोग करने में सहायता करते हैं। क्लोम त्वचा के बाहर की ओर निकले हुए होते हैं। <clears throat> आप सोच रहे होंगे कि किस प्रकार क्लोम द्वारा श्वसन किया जाता है, क्लोम किस प्रकार श्वसन में जो है सहायता करते हैं। क्लोम में रक्त वाहिनियों की संख्या अधिक होती है, जो कि गैस का विनिमय करती है। तो क्लोम में क्या होता है डियर स्टूडेंट, रक्तवाहिनी रक्त वाहिनियों की संख्या जो है बहुत ज़्यादा होती है, इसीलिए गैस विनिमय में वो सहायता करते हैं। ठीक है, <clears throat> चलिए अब इसके आगे बढ़ते हैं। क्या पादप भी श्वसन करते हैं? अब आपको अभी ये सब चीज़ें जब आप बड़ी कक्षाओं में जाओगे तो इसको डिटेल में पढ़ेंगे। अभी यहाँ पर इतना ही दिया गया है। तो अब आपको देखना है कि क्या पादप मतलब पौधे भी श्वसन करते हैं, पौधे भी श्वसन कर सकते हैं। तो अन्य जीवों की भांति पादप भी जीवित रहने के लिए श्वसन करते हैं। तो जैसे कि अन्य सारे जीव जो है श्वसन करते हैं, इसी प्रकार पौधे भी जो है जीव श्वसन करते हैं। ये वायु से ऑक्सीजन अंदर ले लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को निर्मुक्त करते हैं। इनकी कोशिकाओं में भी ऑक्सीजन का उपयोग अन्य जीवों की भांति ही ग्लूकोज के कार्बन डाइऑक्साइड और जल में विखंडन करने के लिए किया जाता है। पादप में प्रत्येक अंग वायु से स्वतंत्र रूप से ऑक्सीजन ग्रहण करके कार्बन डाइऑक्साइड को निर्मुक्त कर सकता है। अध्याय एक में आपने पढ़ा था कि पादप की पत्तियों में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के विनिमय के लिए सूक्ष्म छिद्र होते हैं, जिन्हें कि हम रंध्र कहते हैं। ठीक है, पादप भी अन्य कोशिकाओं की भांति ही मूल कोशिकाओं से ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए ऑक्सीजन लेते हैं। मूल मूल मृदा कणों के बीच से खाली स्थानों को उपस्थित वायु से ऑक्सीजन ले लेते हैं। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं यदि किसी गमले के पौधे में बहुत अधिक पानी डाल दिया जाए तो क्या होगा? यदि आप किसी गमले में बहुत ज़्यादा पानी डाल देंगे तो क्या होगा, ये भी आपको देखना है। तो आप डाल के देखिएगा गमले में बहुत अधिक पानी आप डालेंगे तो क्या होगा। इस अध्याय में आपने पढ़ा कि श्वसन एक महत्वपूर्ण जैविक प्रक्रम है। सभी जीवों को अपनी उत्तरजीविता हेतु आवश्यक ऊर्जा प्राप्त करने के लिए श्वसन करने की आवश्यकता होती है। तो सभी जीवों को जो है जीवित रहने के लिए आवश्यक ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए श्वसन की आवश्यकता होती है। तो हर किसी को श्वसन की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो क्या देखा आपने? बूझो ने दूरदर्शन में देखा था कि व्हेल और डॉल्फिन अक्सर पानी की सतह से ऊपर आ जाती है। कभी-कभी ऊपर की ओर आते समय वे पा, पानी की फुहार में भी छोड़ती है, फुहार भी छोड़ती है। ऐसा क्यों करती है? अब पहेली क्या जानना चाह रही है? पहेली जानना चाहती है कि क्या भूमिगत होते हुए पादपों की जड़ें ऑक्सीजन ग्रहण करती हैं? यदि ऐसा है तो वे ऐसा कैसे करती हैं? तो हर किसी को जो है जीवित रहने के लिए श्वसन करने की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो डियर स्टूडेंट, अब यह लेसन यहीं पे समाप्त होता है। इसमें हमने कुछ खास खास जो शब्द पढ़े थे वो पढ़े थे वायवीय श्वसन और अवायवीय श्वसन, श्वसन दर, कोशिकीय श्वसन कैसे होता है, डायफ्राम क्या है, उच्च श्वसन कैसे होता है, क्लोम क्या होता है, मछली में जो क्लोम मछली जो है क्लोम से श्वसन करती है, फेफड़े और श्वास नली, ठीक है, अंतर श्वसन, श्वास रंध्र, ये सब आपने इसमें नए शब्द जो है पढ़े थे। आगे जाके आपको इनको सब शब्दों का समझ में अर्थ अच्छे से आ जाएगा जब आप डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है।
और बाकी ये लेसन अब लगभग पूरा हो चुका है, अब आपको समझ में भी आ गया होगा, ठीक है। चलिए इसके मेन मेन पॉइंट हम पढ़ लेते हैं। क्या हमने पढ़ा इसमें? श्वसन सभी जीवों के जीवित रहने के लिए अनिवार्य है। सबसे पहली चीज़ है, सभी जीवों के जीवित रहने के लिए क्या अनिवार्य है? श्वसन अनिवार्य है। जीव द्वारा लिए गए भोजन से ऊर्जा को निर्मुक्त करता है, ठीक है। अगला पॉइंट है, हम अंतः श्वसन द्वारा जो वायु शरीर के अंदर लेते हैं उसमें उपस्थित ऑक्सीजन का उपयोग ग्लूकोज को कार्बन डाइऑक्साइड और जल में विखंडन के लिए किया जाता है। इस प्रक्रम में ऊर्जा निर्मुक्त होती है और इस प्रक्रम में क्या होता है, ऊर्जा जो है निर्मुक्त होती है, ठीक है। तो अब अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट क्या है हमारा, तीसरा पॉइंट हम लेंगे। यदि भोजन ऑक्सीजन के उपयोग द्वारा विखंडित होता है, यदि भोजन जो है ग्लूकोज ऑक्सीजन के उपयोग द्वारा विखंडित होता है तो यह वायवीय श्वसन कहलाता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वायवीय श्वसन क्या है, तो आप कहेंगे भोजन ग्लूकोज ऑक्सीजन के उपयोग द्वारा विखंडित होता है तो यह वायवीय श्वसन कहलाता है। यदि विखंडन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है, यदि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भोजन होगा, उपयोग होगा तो वह श्वसन अवायवीय कहलाएगा, ठीक है। तो अगला है, अत्यधिक व्यायाम करते समय जब हमारी पेशी कोशिकाओं में ऑक्सीजन की आपूर्ति अपर्याप्त होती है तब भोजन का विखंडन अवायवीय श्वसन द्वारा होता है। जब हम अत्यधिक व्यायाम करते हैं, जब हमारी पेशी कोशिकाओं में ऑक्सीजन की आपूर्ति कम हो जाती है, तब भोजन का विखंडन कैसे होता है? अवायवीय श्वसन के द्वारा होता है, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट लेते हैं। सांस लेना श्वसन प्रक्रम का एक चरण है जिसमें जीव ऑक्सीजन समृद्ध वायु को शरीर के अंदर लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध वायु को जो है बाहर निकालता है। जैसा गैसों के विनिमय के लिए विभिन्न जीवों में श्वसन अंग भिन्न भिन्न होते हैं, ठीक है। अंतःश्वसन या निःश्वसन के समय हमारे फेफड़े विस्तारित होते हैं और उच्च श्वसन के साथ ये अपनी मूल अवस्था में फिर से आ जाते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है, शारीरिक सक्रियता के बढ़ने पर श्वसन दर भी बढ़ जाती है। यदि हम कोई शारीरिक कार्य तेजी के साथ दौड़ेंगे या वो करेंगे तो हमारी श्वसन दर भी बढ़ जाएगी, ठीक है। गाय, भैंस, कुत्ते, बिल्ली जैसे जीवों में श्वसन अंग और श्वसन प्रक्रम मानव के समान ही पाए जाते हैं। अगला है, केंचुए में गैसों का विनिमय उसकी आर्द्र त्वचा के माध्यम से होता है। गैसों में केंचुए में जो है गैसों का विनिमय उसकी त्वचा के माध्यम से ही हो जाता है। और मछलियों में कैसे होता है श्वसन? क्लोम से और कीटों में श्वास प्रणाली से होता है। ये भी आपसे अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि मछली में कैसे श्वसन होता है, तो कैसे होता है? क्लोम के द्वारा और कीटों में कैसे होगा? श्वास प्रणाली के द्वारा होता है। पादपों के मूल मृदा में उपस्थित वायु को ग्रहण करती है। पत्तियों में नन्हे छिद्र होते हैं जिन्हें रंध्र कहते हैं, जिससे गैसों का विनिमय होता है। पादप कोशिकाओं में, पादप कोशिकाओं में क्या होता है? ग्लूकोज का विखंडन अन्य जीवों की तरह ही होता है। तो डियर स्टूडेंट, अब ये लेसन यहीं पे समाप्त होता है। अब इसके क्वेश्चन आंसर हम आपको अगले लेसन में कराएंगे, ठीक है। इसका अगले लेसन में हम आपको इसके क्वेश्चन आंसर जो भी होंगे वो सब आपको कराए जाएंगे और आप सब इसको बार बार रिवाइज करके पढ़िए तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और अपने दोस्तों को शेयर भी कीजिए और चैनल को लाइक, चैनल को हमारे लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.